नमस्ते, मणिपाल अस्पताल की तरफ से आप सभी को आगामी नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं Consultant- Urology, uro oncology एवं andrology doctor Deepak Jain, Mani Manipal hospital Ghaziabad. आज हम शल्य चिकित्सा की आधुनिकतम विधि Laparoscopy या दूरबीन विधि के मूत्र रोगों के उपचार के विषय में जानकारी देने के लिए आप सबके साथ हैं। शल्य क्रिया मुख्य रूप से दो प्रकार से की जाती है। पहला, चीरे वाले ऑपरेशन, जिसे आम भाषा में हम लोग खुले ऑपरेशन के नाम से भी जानते हैं, तथा दूसरा दूरबीन विधि से ऑपरेशन। मूत्र रोगों के उपचार के लिए दूरबीन विधि का प्रयोग दो प्रकार से किया जाता है। पहला, मूत्र के रास्ते से दूरबीन डाल के ऑपरेशन करना। इस विधि का प्रयोग मुख्य रूप से पेशाब की रुकावट, गदूद या पथरी के ऑपरेशन के लिए किया जाता है। तथा दूसरी विधि में पूरा चीरा लगाने की बजाय तीन से चार छोटे छोटे छेद करके शरीर के अंदर उपकरण पहुंचाए जाते हैं तथा कैमरे में देखते हुए वही ऑपरेशन किए जाते हैं। मूत्र रोगों के उपचार के लिए दूरबीन विधि का प्रयोग पचास से भी अधिक वर्षों से किया जा रहा है। आज की तारीख में गदूद या पथरी के ऑपरेशन के लिए चीरे लगाने की आवश्यकता लगभग ना के बराबर रह गई है तथा लगभग सभी ऑपरेशन दूरबीन से कर दिए जाते हैं। किंतु कुछ वर्ष पहले तक अन्य अनेक ऑपरेशन जैसे गुर्दे की नली की सिकुड़न को ठीक करना, पेशाब की थैली की क्षमता या आकार को बढ़ाना अथवा कैंसर के कारण गुर्दे, गदूद या पेशाब की थैली को निकालने की इन सभी ऑपरेशन के लिए चीरे की आवश्यकता पड़ती थी। विज्ञान की उन्नति के साथ साथ इन ऑपरेशंस के लिए भी चीरे की आवश्यकता कम होती जा रही है और आज ये सभी ऑपरेशन दूरबीन विधि से करना संभव हो चुका है। जब भी हम किसी नई तकनीक की बात करते हैं तो मुख्य सवाल ये आता है कि पुरानी तकनीक के मुकाबले इस तकनीक में क्या फायदे हैं। तो जहां पहले ऑपरेशन के लिए छह से आठ इंच का चीरा लगाना पड़ता था, वहीं आज ये ऑपरेशन पाँच से दस मिलीमीटर के छेदों के माध्यम से कर दिए जाते हैं, जिसके कारण ऑपरेशन के बाद दर्द बहुत कम रह जाता है।
अस्पताल से जहां पहले पाँच से सात दिन में छुट्टी मिलती थी, वहीं अब दो से तीन दिन में हो गया है तथा अधिकांश मामलों में लोग सामान्य दिनचर्या एवं अपने काम पे पाँच से सात दिन में लौट जाते हैं। साथ ही जिंदगी भर के लिए चीरे के निशान से भी कैमरे की सहायता से ऑपरेशन करने के कारण ऑपरेशन की जगह को हम अधिक बड़े आकार में और स्पष्ट देख पाते हैं, जिसके कारण रक्तस्राव बहुत कम हो जाता है। दूसरी मुख्य बात आती है खर्चे की। यदि हम खर्चे की बात करें तो आधुनिक उपकरणों की आवश्यकता अधिक होने के कारण ऑपरेशन में खर्चा थोड़ा अधिक अवश्य आता है, लेकिन अस्पताल से जल्दी छुट्टी होने, काम पे जल्दी लौटने तथा लंबे समय तक दवाई खाने की आवश्यकता ना पड़ने के कारण कुल मिला के खर्चा लगभग उतना ही या कई केसेस में उससे भी कम पड़ता है। अंत में हमारा यही संदेश है आप लोगों के लिए कि यदि आपको या आपके परिवार में किसी को भी ऑपरेशन की आवश्यकता पड़ती है तो चीरे के ऑपरेशन की जगह दूरबीन के ऑपरेशन को ही प्राथमिकता दें, क्योंकि यह विधि अधिक सटीक, अधिक सुरक्षित तथा कम कष्टदायक है। धन्यवाद। अगर आपका कोई भी शंका या प्रश्न है तो आप हमसे अभी या भविष्य में संपर्क कर सकते हैं। हम आपकी सहायता के लिए हमेशा तत्पर हैं। हम्म।